जहें मेरी पैयारी दोस्तों आसकरती हैं आप सभी अच्छे होंगे कि यहां करो पता है कि हम लोग बिहार special पढ़ रहे हैं और बिहार special के इंतरगत आज हम लोग बिहार का भोगोल पढ़ेंगे बिहार के भोगोल के इंतरगत सबसे पहला टापिक जो हम उठा रहे हैं वो है बिहार की भोगर्फिक सारचना तो चलो देखते हैं तो इसके इंतरगत हम लोग चार परकार की चट्टाने पढ़ेंगे जो बिहार में पाई जाती है सबसे पहले धारवाड करम की जो चट्टाने है उसके बद टर्सरी चट्टाने फिर हम लोग विद्धयन चट्टाने देखेंगे उसके बद क्वार्टर्नेरी चट्टाने तो चलो हम लोग देखते हैं जो धारवाड करम की चट्टाने है उसका जो निर्माड काल है वो कब है प्री कैम्ब्रियन योग है ठीक है और इसकी अवस्तिती है ये धारवाड करम की चट्टाने जो बिहार में है वो कहां पाई जाती है तो वो वर्तमान के जमुई, नमादा, मुंगेर, मुंगेर की जो पहाड़ी है खड़कपूर की पहाड़ी बिहार सरीव राजगीर और गयाडिष्टी इतनी जगह जो है वरतमान समय में जो है धारवार की करम के चत्तानों का साक्ष मिलता है महत तो क्या है इन चत्तानों का तो यहां से सिल्ट नीश ग्रिनाइट क्वाटरजाइट मैगनेज क्रोमियम और अभ्रक जैसे तत्तों का जो है निच्छेव मिलता है आगे देखते हैं तरसरी चत्ताने देखते हैं तो इसकी जो अवस्तिती है जो लोकेशन है जहां पर मिला हुआ है वह है पस्च्चमी चंपारन शोमिस्वर की पहाड़ी और हेमालय के तराई छ जो कह रहा है कांगलोम रेड बालुवा पत्थर तथा चूना पत्थर का निक्षेव पाए जाता है ठीक है यहां पे क्या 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 कांगलोम रेड बालुवा पत्थर तथा चूना पत्थर का वह कह रहा संभावित तेल भंडार मतलब यहां पे तेल भंडार की जो है देखते हैं जो विंधयन यूग की चठाने उसको देख लेते हैं तो इसकी जो अवस्थिती है वो निचला जो विंधयन करम है ठीक है जिसमें आता है क्या सेमरी करन जो पढ़ता है कहां पर रोहतास जिला में दूसरा दो पार्ट में डिवाइट किया जाता है निचला विंधयन करम और उपरी विंधयन करम जो रोहतास के रोहतास यों कैमूर के सोन घाटी छेतर में पाए जाता है इसका जो महत हो है वो क्या है तो है यहां पाए जाता है चूना पत्थर बलुआ पत्थर और पाई राइट नि मखवरा वस सारनात के अस्तूप हेतू परियुक्त पत्थर ठीक है इनहीं तीनों पत्थरों का जो है परियुक्त कहां किया गया है जो सेर सांसूरी का मकवरा है और सारनात के स्टूप में आई समझे हैं चलो आगे दिखते हैं आगया क्वार्टनरी चट्ठा ने इसके जो अवस्थेती है वो कहां है बिहार के मैदानी चेत्रूम पाई जाता है इसके विसेस्ता क्या है तो कहरा तेठिस सागर के आउसेस योम गंगा वाव उसकी सहायक नदियों द्वारा लाए गए आउसादों से निर्मित है ठीक है जो तेठिस सागर था उसके आउसेस और गंगा उसके सहायक नदियों द्वारा जो लाए गए आउसाद है उन्हीं से निर्मित हैं करा अतियंत उब जाव मिर्ड़ी है क्यों क्योंकि ये खादर मिर्दा है खादर ठीक है इसी वज़ा से अतियंत उब जाव मिर्दा है आगे देखते हैं, बिहार की भू आकरती शंगरक्षना देख लेते हैं, जिसमें सबसे पहले हम लोग देखेंगे, सिवालिक का जो प्रवतिय छेत्र है, उसको देख लेते हैं, तो चलो शुरुआत करते हैं, तो सबसे पहले हैं, सोमेस्वर सनेडी, जिसका जो विस्थार है वो त्रिवेणी नहर से लेके भिखना ठोरी जो दर्रा है वहां तक ठीक है आगी कर रहा है इसमें परमुक दर्रा जो है तीन दर्रे पाए जाते हैं भिखना ठोरी दर्रा सोमिस्वर दर्रा और मरवात दर्रा यह तीन दर्रे जो है इस रेणी में पाए जाते हैं इसका जो व आगे देखते हैं उसके बाद है हरहा घाटी ये बिहार का जो जलोड मैदान का भाग है ठीक है ये हरहा घाटी जो है ये बिहार के जो जलोड मैदान है उसका भाग है इसका बिस्ता जो है तो करा सोमेश्वर सेड़ी वा रामनगर दून के मद्ध है ठीक है किसका हरहा घाटी आगे देखते हैं किरा रामनगर दून जो है ठीक है देखना यह सोमेशवर स्रेड़ी हो गया फिर हरहा घाटी हो गया अब रामनगर दून इसका विस्ताज जो है करा सिवालिक की दच्छिर स्रेड़ी का निम्न पहारी भाग ठीक है सिवालिक का जो दच्छिर स्रेड़ी है निम्न पहाड़ी का भाग है अधिक्तम उचाई जो है तो वो कहां है संतपूर के निकट में 242 मीटर ठीक है 242 मीटर आगे परिच्छा की दृष्टी से कुछ important fact है उसको देख लेते हैं तो कहरा बिहार को मुक्यता विभाजित किया गया है तीन भवगोलिक छेत्र में बिहा चल आती है किया ताल है ठीक है टाल है कि और उदारन मूर टाल बड़ हीया टाल उसके बाद कहरा है मुकामा टाल उसके बाद शिंगहौल टाल तो टाल याद रखना करा दच्छडी भिहर के मैदान में स्थित्व जलमगन निमन भूमियां ठीक है जो जलमगन है सबसी नीच केलाता है इसमें कुष्टाल है कुष हुगाणा मैं उसको दिख लेंगे ठीक है चलो आगे देखते हैं अब देखते है मैधानी चेर को ब्यार का मैधानी चेढ कि तो घरा गंगा नधी द्वारा दो भागों में विवाजित कौन-कौन भाग उत्तरी उत्त्री गंगा मेदान, दक्चिली गंगा के मेदान, मतलब यह विहार है आपका, और यहां से गंगा नादित दो पार्ट में डिवाइड करती है, एक उत्तर में और एक दक्चिल में, करा कंट्रूल लाएन दोरा निर्धारान किया जाता है, कि यह दो भाग में विवाजित रिष्ट करता है। आगे देखते हैं करा उत्तरी गंगा का मेदान जो है। ठीक है गंगा जो उत्तर में स्थित्र रिक्श कुलिमीटर इसका 625980 किलिमेटर है। इसमें प्रमुग नदियां है और कोसी है जो बिहार का सोग कहा जाता है ठीक आपको पता होगा सबसे आदे बार लेका आता है उत्तरी बिहार में उसके बागमती है बूरी गंडक है गंडक है महाननदा है ये जो है प्रमुग नदियां है जो उत्तर बिहार में पाई जाती है गरल कह रहा है तो भाबर और तराई छेत्र कह रहा है उसके बाद बांगर खादर ठीक है अच्छा देखना भाबर और तराई छेत्र क्या होता है भाबर या तराई जो है या बांगर और खादर ठीक है और लाश्ट में है चौर जिसको मन बोलते हैं तो देखना सपोस्कोर य यह पहाड़ी छेत्र है इसके उपर सारा यह पहाड़ है ठीक है इस पहाड़ के नीचे जब नदिया आती है तो बड़े थोड़ा पत्थल लेके आती है लेकिन जादे बड़े बड़े नहीं थोड़ा छोटे छोटे पत्थल लेके आती है ठीक है मतलब कह सकते हैं कि बहुत छोटा नहोता है मीडियम क्SU के पत्था लेगे आते हैं तो तर्हाई छेत्रों में यहाँ पत्थल लाके पाट देती है इसी को लिए भावर यहाँ पर नदिया खुद गायब हो जाती है उसके बाद में अब सपोस्करों ये नदी है जब ये आती है मैदानी वाग पर ये नदी है ये नदी का बाढ़ का पानी जहां तक पहुंच जाता है वहां तक खादर कहा जाता है ठीक है जहां तक हर बाढ़ में नदी का पानी पहुंच जाए लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि आज के हजार साल प आया उसके बाद है चवर जिसको मन बोलते हैं आगे देखते हैं इसका जो विस्थार है किसका जो उत्तरी मैदान का विस्थार है वो कौन कौन से जिले उसमें आते हैं तो भागल पुर्ण, सहरसा, दरभंगा, पस्मे चंपारन, सीमान, मदवनी, पूरभी चंपारन, गोपाल गंज, पूर्णिया, सारन, मुझफर पुर्ण इतने जिले में जो है उत्तरी गंगा का मैदान का विस्थार है परमुक दवाब, जो परमुक दवाब है, दो नदियों की बीच की जो जगा होती है, जो भूमी होती है, उसी को दवाब बोलते है, ठीक है, तो कहरा है, महाननदा कोसी दवाब, कोसी गंडग दवाब, गंडग घागरा दवाब, ठीक है, इतने दवाब है, आगे देखते ह करा दच्छली गंगा मैदान या दच्छली मैदान जो है इसका छेतफल जो है 39,670 वर्ग किलियो मीटर है ठीक है इसके मतलब जो उत्तरी गंगा का मैदान है उसका विस्तार जादे है दच्छली की पेक्चा इसमें परमुग नदिया जो कह रहा है तो पुनपुन नदि है और केवल नदि है वह गंगा नदि है जो गंगा नदि में आके पुनपुन और केवल नदि मिलती है ठीक है आगे देखते हैं इसका जो विस्तार है तो कह रहा है गंगा नदि के दच्छिड से छोटा अगर समझलू है और ये विहार है तो इसके उत्तरी भाग तक गंगा नदी के दचशडी भाग तक ये जो है दचशडी गंगा का मैधान है ये दच्शडी मैधान है और आगे देखते हैं करापर्मुग पहाणिया जो है तो इसमें गया राजगीर खड़क पूर, उसके बद बराबर, बराबर जो असोग ने किसको दान दिया था, जिए पर संपूरदाय को, ठीक है, योग गिरियक, ठीक है, गिरियक की पहाणियाँ, ठीक है, इतनी पहाणियाँ नहीं पा पाए जाती है, वरगे करार जो है, तो कहında है, भोझपुर का मेदा मगत का मेदन अंग का मेदन इस तीन मेदन में जो है स्को डिवाइटकिया जाता है तीन नाम से आगे देखते हैं करद दच्छिड का शीमान पठारी प्रदेश कुछ पठारी प्रदेश है बिहार के दच्छिड में उसको देख लेते हैं तो कहरा बिंधयन परबत का भाग है यह कैमूर का पठार ठीक है अच्छा बिंधयन का जो यह भाग है इसका विस्तार देख लेते हैं तो जबलपूर उमद्द परदेश से रोहतास बिहार तक है ठीक है जबलपुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्प बिहार तक आती है कौन बिंदे अनपरवत आगे देखते हैं पैमूर का पठार इसकी जो आउस्तम उच्छाई है यह कितनी है तो 300 से 450 मीटर इसका अन्य नाम जो है तो वह है रोहतास का पठार आगे देखते हैं खड़कपूर की पहाड़ी देख लेते हैं ठीक है खड़कपूर की पहाड़ी तो आकार तिरवुजाकार है ट्रेंगिल आकार है इसका ठीक है किसकी खड़कपूर की पहाड़ी का कह रहा है कोड कोड रमा ठीक है पठार के उत्तर पूर में इस्थित कोड रमा जो पठार है इसके उत्तरपूर में ये इस्थित है कौन खड़ाप पूर की पहाड़ी जो है विस्थार कह रहा है तो जमूलपूर से जमूई तक जमूई तक ये दच्छिड जो है दच्छिड बिहार में पाये जाता है ठीक है ये पाड़ी धारवार करम की चट्टाने है ठीक है सबसे पहले जो बिहार में चट्टानी बनी है वह ये चट्टाने है अब रिच्छा की दृष्टी से कुछ important question उसको देख लेते हैं तो सबसे पहला question है बिश्ट का सबसे बड़ा टाल छेत्र जो है वो कौन सा है तो कह रहा है मुकामा का क्यूल ठीक है हरोहर नदी घाटी में ये टाल है आगे देखते हैं करब बिहार में भारत का लगभंग 90% मखाने का उत्पादन किया जाता है तो उत्तर पूर के निम्न भूमी छेत्र मखाना जो होता है जो लोग ब्रत उगरा रहते हैं ठीक है जब ब्रत उगरा रहते हैं तो सफे सफे लावा की तरह होता है उसको भुन के ठाय जाता है ठीक दच्छिड का सीमांत पठारी प्रदेश जो है ठीक है कब की है धारवार छेतर की चट्टाने है ये आगे देखते हैं अब बिहार की मिर्दाएं देख लेते हैं जो मिट्टी है बिहार का उसके बारें देखते हैं तो बिहार की जो मिर्दाएं है उसके बारें देखना और दच्छट-विहार पठारी Cambam grape क rapport Retsas अंपकार की मैद्वानी मिर्दानें इसके भार देखते हैं इसके देखें जिसमें है पहला उप हिमाले परबत पाधिय मिर्दा जिसकी अवस्तिति है मतलब लोकेशन इसका कहा है, तो यह जो उत्तर पास्चिम बिहार है, पूरवी चमपारन, पास्चिमी चमपारन इस एरिया में इसका। कहां पढ़ता है उत्तर पश्चिम बिहार में इसका जो रंग है वो गहरा भूरा या पीला रंग है इसके जो विसेशता है कहरा है जैविक पदार्थों कि यह दिखता है यहाँ जैविक पदार जो हुमस है वो बहुत अधिक मात्राम पाय जाता है और इसमें उगने वाली प का जो है ये तीन जो है आके प्रमुक फसले हैं आगे देखते हैं परिच्छा की दृष्टी से कुछ important fact है उसको देख लेते हैं तो कहरा बिहार में परबत पादि के मिट्टी का विस्तार को कहते हैं ठीक है मिट्टी के विस्तार को कहते हैं तो भावर गशतर बिहार में अवरक मोलक मिट्टी प्राब्त होती है तो नवादा जिले सी प्राफ्त होती आगे देखते हैं तो तराई छित्र की मिर्दा देख लेते हैं अभी हम उत्तर बिहार की मिर्दाएं पड़ रहे हैं तराई छित्र की मिर्दाएं देख लेते हैं तो अवस्थिती जो है इसकी अवस्थिती देखते हैं तो जो अवस्थिती है वो उत्तर में बिहार नेपाल सीमा के साथ ही पूर्व में किसन गंज से लेकर पश्ची में चमपारन तक ठीक है मतलब ये नेपाल है और नेपाल से सटा हुआ ये बिहार है तो ये कह रहा है किसन गन से लेकर और चमपारन तक और उसके जो ये नीचे वाला पूरा छेत्र है इसी छेत्र में कह रहा है ठीक है रंकरा भूरा या हलका पीला रंग यहां भूरा या हलका पीला और जबकि उधर क्या था जो हिमालिये जो था वो गहरा भूरा या पीला रंग विशेश्ता जो है तो अमलिये प्रकृत का है फासफूरस जादे पाए जाता है पोटास भी जाद सोरी सोरी फासफूरस यों पो बग फासपूरस और पोटास की कमी ही पाई जाती है फसले जो है तो धान पटसन जो सरसो और ग्यों ये प्रमुक फसले हैं यहां की अब देखते हैं पुरानी जलोर मिर्दा जिसको बांगर बोला जाता है ठीक है अविश्थिती जो है वो गंगा के दक्षडी मैदानी भाग में रोहतास से लेकर गया पटना मुंगेर यों भागल पूर तक ठीक है यह कौन सी है पुरानी जलोर मिर्दा जिसको बांगर कहते हैं इसका जो रंग है वो हल गाढ़ा भूरा या हलका काला रंग विशेष्था जो है चूने यों पटास की अधिक्ता है चूना यों पटा मक्का धान गेहूं जोट ये परमुक फसले हैं उसके बाद है नवीन जलोर मिर्दा ये कहां पाय जाता है तो कहरा अवस्थिती जो है तो कोसी छेत्र में पूर्णिया और सहरसा तथा दरभंगा और मुझफन नगर से चंपारन के उत्तर पस्चिमी भाग तक जो है ये छे छे कुछ पाया जाता है रंग जो है वो गहरा भूरा योग काला रंग विसेश्टा जो है तो ची 右 का कले बोला जाता इसकी अधिकता है ठीक है और नमी धारण करने की छम्ता जादे है और उरवर्ता ये भी जादे है यहां का ठीक है पर मुझ फसले जो है तो जहान नमी धनर करने के चंता जादे रहेगे, महा धान की बॉयत जादे होगी, गन्ने की भी, ठीक है, तो गेहूं मक्का दलान, के लिए जो है ये उपर युक्त trends माना जाता है, तो यहाँ प्रमोफसले जो है वो गान, धान, गन्ना, गेहूं मक्का, युण, दलान, जो है, यहां की आगे देखते हैं तो कह रहा है बल सुंदरी मिर्दा इसकी जो अवस्तिती है वो कह रहा है बांगर की दक्षिड दिसा में जो बांगर मिर्दा हम लोग पढ़ेते हैं उसकी दक्षिड दिसा में पूर्णिया सारसा दर्भंगा मुझफरपूर चंपारन यू साराण जिले मे इसका जो रंग है हलका भूरा यूं सफेद रंग है ठीक है बिसेशता कह रहा है तो चूने की अधिक्ता छारिये प्रावित अक्कम उर्वरता मतलब यहां पर जो है इसकी उर्वरक सकती जो है वो कम है पर मुफसले जो है धान गेहूं मक्का गन्ना तमाको आम लीची केला ज आगे देखते हैं कि दच्छिड बिहार की मैदानी मिर्दाएं देख लेते हैं ठीक है अभी तक हम उत्तर बिहार की पढ़ रहे थे अब दच्छिड बिहार की देख लेते हैं तो कह रहा है कगारी मिर्दा अब अस्तिती जो है इसकी तो गंगा के दक्छिडी दक्छिडी योम सोन और कियूल वाफ फालगू ठीक है जो फालगू कहाँ पहे है यह आपकी है गया में ठीक है नदियों के किनारे वाले छेत्र में जो है यह मिर्दा पाई आती है कौन सी कगारी मिर्दा इसका रंग जो है भूरा रंग है और चूनी की अधिकता है इसमें पर मुफसले जो है सरसो जो दाल मक्का और विभिन परकाय की सबजियां उसके बाद आती है टाल मिर्दा जो हम लोग पड़े है ठीक है तो टाल मिर्दा कहां पाई जाती है इसको देख लेते हैं तो अस्तिती जो है इसका वह है बकसर मुंगेर पटना भागल पुर जिले में इसका जो है वह धूसर रंग है इसकी जो बेसेशता है तो कहरा है जल मंगन छेतर है मतलब जल में हमेशा डूबा रहता है दो मट हुआ चीका मिर्दा की प्रधानता पाई जाती है मोटे कड़ वाली मिर्दा यहां पाई जाती है क्योंकि जल में डूबा रहता है तो जल निकनने के आणगे देखते हैं करेल या केवाल मिर्दा इसको देख लेते हैं करेल या केवाल मिर्दा इसकी अवस्तिती जो है बकसर जहानाबाद रोतास मुंगेर भोजपूर पतना भागलपूर और अंगाबाद जिले में ठीक है इसकी जो अवस्तिती है रंग जो है वो पीला या हरका गहरा भूरा रंग इसकी जो बिसेश्ता है वो क्या है कहरा सील्ट बालू यों किले का मिस्तरण करेल मिर्दा जिसको चारिये उसको केवाल मिर्दा अमलिये चारिये ठीक है यह सम मिर्दा इस परकार की मिर्दा अमलिये और चारिये भी है जलगरहर चमता जो है इसकी जादे है उर्वरक है ठीक है यहां पर जो है इसकी उर्वरक सकती जो है उजादे है परमुफसले जो है वो कौन-कौन से तो गेहूं दान बाजरा अरहर यहां की परमुफसले हैं उसके बाद आता है बल्थर मिर्दा इसकी वर्स्तिती जो है तो गंगा के मैदान के दक्षडी शीमा तथा छोटा नागपूर पठार की उत्री शीमा के मद जो है शंकीड पट्टी नुमा जो है छेत अब देखना ये छोटा नागपूर का पठार का छेत ये है आपका बिहार का छेत ठीक है संग रचना बना हुआ है इसी को कहते हैं बल्थर मिर्दा ठीक है आगे देखते हैं इसका जो रंग है इसका जो रंग है वो पीला पन लिये हुए लाल रंग मतलब हलका पीना पन लिये हुए अधिक जो है लाल रंग होता अबिसेश्ता जो है अम लिये प्राकृत क्या और कम रूबरक ठीक है प्रमुफसले जो है वालू ज्वार बाजरा अरहर यहां की प्रमुफसले है कुछ इ करा बिहार में पीड मोंट श्वयंप मिट्टी पाई जाती है कौन सी मिट्टी बिहार में पीड मोंट श्वयंप मिट्टी पाई जाती है ठीक है कहां पाई जाती है तो ये पश्यमी चमपारण के पश्यमोत्तर भाग में देखना ये है हमारी दिशा तो ये है हमारा पश्चिम और ये हमारा उत्तर तो इस भाग में किसके पूरवी चमपारन की तो बिहार के कह सकते हैं कि दो ओने पर बिहार के ये वाले कोने पर पाए जाता है ठीक है कैसा पीड मोन this कयंत। मिर्दा ठीक है आगे देखते हैं करा मुझफरपूर दर्भंगा तथा चम्पारन जिले में पाई जाने वाली जो मिर्दा है वो नवीन जलोड़क मिर्दा है कहां पर मुझफरपूर दर्भंगा तथा चम्पारन जिले में आगे देखते हैं नेस्ट जो कुश्यन है वो है करा दक्षिड के शंकीड पठार की मिर्दाएं देखते हैं लाल बलुवा मिर्दाएं है ये ठीक है अवस्थिती जो है रोहतास यों काइमूर जिला रंग जो है लाल या पीला विशेष्टा जो है बालू की अधिकता है ह्यूमस की मात्रा अधिक कम उर्वरक जहां बालू होगा वहां उर्वरक कम हो जाता है पर मुफसले जो है तो बाजरा है मक्का है ज्वार है आगे देखते हैं लाल वा पीली मिर्दा अवस्थिती जो है दच्छिड पूर्व बिहार जिसमें बांका जमूई नमादा गया मुंगेर योम और रंगाबाद के पठारी छेत्र आ जाते हैं इस मिर्दा के नत्रगत ठीक है इसका जो रंग है वो लाल है ठीक है इसकी जो विशेशता है लव तत्त की अधिकता और उर्वरग जो है कम होता है जो परमुख फसले हैं यहां वो दलहन और मोटे यानाज अब कुछ परिच्छा की द्रिष्टी से important fact है उसको देख लेते हैं तो खहरा है बिहार में अधिक वर्षा के कारण ब्रिहद अस्तर पर जूट की किरसी होती है कहां पर तो देखना सबसे अधर बाढ़ कहां आता है तो उत्तरी बिहार में तो उत्तर पूरवी बिहार में उत्तर पूरवी मितलब ये वाला छेत्र ये वाला बिहार का छेत्र अगर ये पूरा बिहार है तो ये वाला छेत्र ठीक है आगे देखते हैं बिहार के लगभग 90% छेत्र फल पर विस्तरित मिर्दा पाई जाती है तो जलोल मिर्दा क्योंकि बिहार में बहुत बाढ़ाता इसी वज़र जलूर मिर्दा पाई जाती है करा धान तथा जूठ हे तू उपर युक्त मिर्दा है तो वो खादर मिर्दा कौन से होती है जहां पर बाढ़ वाली छेतर होता है ठीक है जहां बाढ़ आता है आगे कह रहा है बिहार में डाल का कटोरा कहलाता है कौन सा एरिया कह किलता है कि हम पूरे भारत में पूछ नहीं कोल अगा है कि जिवेशन है के जिभी माने है टिवह कि न फिलेगने स्क्सक्राव कि उनैगर किष्सना वर्थ Within गविशन है मतलब सरफ भारत के धान का कातूरा कहा जाता है आगे देखते हैं परमुक्तत्य जो है कुछ परमुक्त कोश्चन है इसको भी देख लेते हैं करा अब पुराने बिहार के कितनी परतिसत्त जमीन लेकर जहारखंड राज का गठान हुआ तो टोटल सौ मसे 45 परसंट जो है लगवक 46 परसंट के करीब जो है भूम वो जहारखंड लेके चला गया करब भीम बाद बन्य जीव अभ्यारण इस्तित है वो मुंगेर जिले में करब भीम बाद बन्य जीव अभ्यारण कि जीव जीव में इस्तित है मुंगेर जीव में करब भीहार का अधिकांस भू भाग अच्छादित है तो किस से कछारी मिर्दा या दोमट मिट्टी से आगे गर आए बिहार में दामोदन नदी परवाहित होती है तो भरंस घाटी से अच्छा देखना भरंस घाटी क्या होता है दामूर्दन नदी जो है कोईले के छेतर से जादे बहती है यह नदी काली हो जाती है इसलिए जो है यह काट फिट जादे करती है ठीक है भरंस घाटी मतलब जहां नदी बहुत मतलब जमीन के बहुत नीचे से बह रही हो और किनारे किनारे जो ही तो है जैसे घाटी टाइप क बन जाए ठीक है उसी को भरंस घाटी कहते हैं जिसे आप देखे होंगे इंडरमदा और तापी नदी ठीक है भरंस घाटी में बहती है तो आज इतना ही रहने देखते हैं बाकी हम लोग कल देखते हैं धन्यवाद